rajasthan के Alwar जिले से एक बड़े हादसे की खबर सामने आई है। यहां Delhi Mumbai expressway पर Congress नेता Manvendra Singh Jasol की कार का Accident हो गया। हादसे में Congress नेता Manvendra Singh Jasol की पत्नी चित्रा सिंह का निधन हो गया। साथ ही Manvendra Singh Jasol और उनके बेटे समेत 3 अन्य लोग भी गंभीर रूप से जख्मी हो गए। मिली जानकारी के मुताबिक हादसे में Manvendra Singh की पत्नी चित्रा सिंह की मौत हो चुकी है। वह हादसे में गंभीर रूप से घायल हो गई थी। बताया जा रहा है कि यह हादसा नोगावा के नजदीक खुशपुरी में हुआ, जो हरियाणा बॉर्डर पर पड़ता है। हादसे में Manvendra Singh और उनका बेटा हमीर सिंह घायल है। दोनों की ही स्थिति गंभीर बताई जा रही है। दोनों का ही Alwar के एक अस्पताल में इलाज चल रहा है। बताते चले कि Manvendra Singh Jasol पूर्व केंद्रीय मंत्री जसवंत सिंह के पुत्र हैं। वो लंबे समय तक भाजपा में रहे थे, लेकिन 2018 में वो Congress में शामिल हो गए। Manvendra Singh Barmer से सांसद भी रह चुके हैं। कुछ महीने पहले rajasthan विधानसभा चुनाव के दौरान Manvendra Singh Jasol की पत्नी चित्रा सिंह की कई तस्वीरें वायरल हुई थी। लोग इन्हें Congress की घूंघट वाली स्टार प्रचारक भी बता रहे थे। लंबा सा घूंघट निकाले चित्रा सिंह सिवाना विधानसभा क्षेत्र में गांव-गांव में जनसंपर्क कर चुनाव प्रचार कर रही थी। आपको बता दें कि Manvendra Singh पूर्व रक्षा मंत्री जसवंत सिंह जासोल के बेटे हैं, जो Barmer जिले की सिवाना विधानसभा सीट से चुनावी मैदान में उतरे थे। Manvendra Singh पहले बीजेपी के साथ थे, लेकिन साल 2018 में उन्होंने Congress का दामन थाम लिया था। Manvendra Singh ने 1999 में पहली बार Barmer से लोकसभा चुनाव लड़ा था, लेकिन Congress नेता सोनाराम चौधरी से वो उस वक्त हार गए थे। जबकि अगले चुनाव में यानी कि 2004 में Manvendra Singh ने सोनाराम चौधरी को बड़े अंतर से हराया था।